Monsoon के लगातार सक्रिय रहने से दिल्ली में सितंबर माह की बारिश का 121 सालों का रिकॉर्ड बस टूटने को ही है। मौसम विभाग के ताज़ा पूर्वानुमान के मुताबिक अगले 10 दिनों तक दिल्ली में बारिश होगी। ऐसे में मानसून इस नई हरकत यानी सक्रिय रहने से दिल्ली में बारिश का 121 सालों का रिकॉर्ड कभी भी टूट सकता है। माना जा रहा है कि अगले 10 दिनों के रिकॉर्ड टूटने लायक बारिश तो होगी ही और रिकॉर्ड टूटना तय ही है। गौरतलब है कि मौसम विभाग के मुताबिक सितंबर में बारिश का ऑल टाइम रिकॉर्ड 1901 से लेकर अभी तक सन 1944 में 417.3 मिलीमीटर का है, जबकि इस साल शुक्रवार शाम 5:30 बजे तक दिल्ली में इस महीने 413.3 मिलीमीटर में बारिश दर्ज की जा चुकी है। अब केवल 4 मिलीमीटर की कमी है और जिस तरह शनिवार को भी हल्की से मध्यम स्तर की बारिश का पूर्वानुमान जताया गया है, इस रिकॉर्ड का टूटना लगभग तय ही है और कभी भी टूट सकता है। दूसरी तरफ शुक्रवार को भी दिल्ली में दिन भर बादल छाए रहे और सूरज के साथ झुका छिपी खेलते रहे। बीच बीच में कहीं कहीं हल्की बारिश भी हुई। इससे गर्मी के तेवर भी नरम रहे। अधिकतम तापमान सामान्य से 1 डिग्री कम 32.7 डिग्री सेल्सियस, जबकि न्यूनतम तापमान सामान्य से 1 डिग्री अधिक 24.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। हवा में नमी का स्तर 68 से 95% रहा। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का पूर्वानुमान है कि शनिवार को भी बादल छाए रहेंगे। हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। अधिकतम तापमान 33 एवं न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। मौसम विभाग ने 30 सितंबर तक मानसून की सक्रियता ऐसे ही बने रहने का पूर्वानुमान दिया है। शनिवार और रविवार के लिए येलो, जबकि महीने के बाकी दिनों के लिए ग्रीन अलर्ट जारी किया है। Bureau report, Market Times TV.